इस्राइल और फिर्स्तान की मांग करने वाले आतंकियों की लड़ाई की बीच अब तक 1500 से जादा लोगों की जान चली गई है न्यूस के अनुसार अब तक 1.5 सो लोग अगवा हो चुगी है इस हमले में इस्राइल की सबसे अच्छी वायू रक्षा प्रणालियों में से एक आईरन डोम टेक्नॉलिजी भी फेड हो गई ये वही इस्राइल है जिसकी मिलिटरी पावर की तारीफों की कसीदे पड़े जाते थे लेकित आज हाल ये है कि इस्राइल की पिछले 50 सालों में से ये हमला सबसे बड़ा इंटेलिजन्स फेलियर साबित हुआ है क्यों हुआ ये इंटेलिजन्स फेलियर इसकी पीछे सबसे बड़ा कारण है एक राश्चुवादी पीम नेतर नियाहों की सरकार गिरा कर अजब गजब गडबनन करके पूर्व पीम नफ्ताली ने अपनी सरकार बनाई पीम बनने के लिए नफ्ताली ने जो गडबनन बनाया उसमें उन्होंने अरब, वामपंदी और मद्य विचारदारा वाली पार्टियों को हिस्टेदार बनाया था जो कि फिलिस्तान समर्टक भी है जबकि खुद नफ्ताली फिलिस्तान समर्टक नहीं है और इसी का नतीजा हुआ कि आज इसराईल पर ये हमला हुआ और लाखों लोगों की जान खत्रे में है अगर आप अभी भी नहीं सबजे हैं कि हमारा इशारक कि सरफ है तो आज भारत में भी देखा जा सकता है कि इसराईल की तरह सारे विपक्षी अलग-अलग विचारधारा रखने वाले मिलकर मोदी जी जैसे राष्टवादी पीम को हटाना चाती है ये जानती हुए कि 2014 के बाद से लेकर अब तक देश में हमला बम दमा के ना के परावर है आतन क्योंकि एक-एक मुव्मेंट का पता आज भारत को है क्योंकि देश में ऐसे सरकार है जिसने इंटेलिजन्स को इतना मजबूत किया हुआ है देश में गलत सरकार होने का जो नतीजा आज इसराइल में देखने को मिला वो भारत पहले ही देख चुका है 1998 में अटल जी की सरकार बनने से कुछ समय पहले ही कॉंग्रेस की समर्तन से इंदरुकुमार गुजराल को देश का पीम बनाया गया था जिनकी घटिया फॉर्ण पॉलिसी ने पाकिस्तान में खुफिया एजेंसी रौकर डेक्स ही खतम कर दिया था जिसका नतीजा ये हुआ कि जैसी गुजराल का कारेकाल खतम हुआ उसके कुछी महीने बाद पाकिस्तान ने कारगिल में गुस्पैट कर दी जिसकी जानकारी भारत को नहीं मिली क्योंकि गुज्राल की कॉंग्रेस वाले सरकार ने बेतू की तरीकी से इडिलिजन स्ट्रक्चर को ही खतम कर दिया था किसी भी देश में अपनी हुफिया इडिलिजन्स बनाने वे सालों की मेहनत और खत्रा होता है जिसे खतम करने में कॉंग्रेस जैसी निकम्मी सरकार ने जरा समय नहीं लिया अगर देश में एक गलत सरकार आती है तो इसराइल वाला हाल भारत का भी हो सकता है अभी भी किसी भी राचर में कोई गलत सरकार आती है तो ऐसी साजिशों का खुलासा होता रहता है बहीं दूसरी तरह बोडी जी की सरकार है जिसने ऐसे किसी मामने में सुख्षा से खिंडवार होने ही नहीं दिया फिर चाहे PFI हो जिसका पता चलते ही उसके प्लैन को नेस्ति न पूत कर दिया वही राम मंदर पर भी होने वाले हमले की प्लानिंग करने वाले आतंकियों को भी तुरंट गिरफतार कर लिया गया 2014 में देश ने सही सरकार चुनी इसलिए आज भारत पर हमला तो दूर कोई उसका नाम लेने से पहले भी सौ बार सोचता है